होली के बाद गर्मिया स्टार्ट हो जाती है और मार्केट में ताजा ताजा कच्ची केरिया आना स्टार्ट हो जाती है तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए कच्ची केरिय से कुछ स्पेशल सा बनाया जाए तो यहाँ पर मैंने कच्ची केरियों को पानी में काफी अच्छे से धो लिया है सारी केरियों को धोने के बाद मैंने पानी इसका चेंज कर दिया था उसके बाद मैंने एक आमबी ले ली है और उसको काफी अच्छे से मैंने कपड़े से पहुंच लिया है उसके बाद हमें इसके चिकल है वो हमें उतारने है जब हम छोटे थे और गाउ में अपनी नानी के घर जाया करते थे तो वहाँ पर तो हमारा खुद का बाग था तो वहाँ पर से जो आमिया तूट के पेड से नीचे गिरती थी थी न तो उसके अंदर हलका सा नमक लगा के खाओ तो बहुत ही टेस्टी लगता था मज़ा आ जाता था तो फिलाल बचपन की वो सारी चीज़े तो नहीं है अभी तो यहाँ पर मैंने कैरी को छीलने के बाद छोटे छोटे टुकडों में काट लिया है यानि चॉप कर लिया है उसके बाद जो रो मैंगो है उसको मैंने जार में डाल दिया है यहां मैंने लाल मिच को 10 मिट के लिए भिगो दिया था तो वो मैंने डाल दी है फिर मैंने इसमें लस्तन है चीले हुए वो डाल दी है सावत मैंने इसके अंदर धनिया डाला है एक चमच और मैंने फिर इसमें दो से धाई चमच लाल मिश डाली है लाल मिश पाउडर थोड़ा सा इसके अंदर गुड़ डाला है जिससे एनस का खटा पने है वो थोड़ा सा बैलेंस हो जाए क्योंकि आम भी बहुत खटी होती है उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं थोड़ा सा मैंने इसके अंदर पानी डाला है और इसको हमें मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेना है एकदम स्मूथ पेस्ट पतेयार कर लाएं चाहे तो आप इसको सिलव हो गई है हमारी instant raw mango की चटनी जिसको हम स्टोर करके हफते भर तक के लिए फ्रीज में रख देंगे तो खा सकते हैं और यह हर किसी के साथ अच्छी लग सकती है रोटी के साथ पूरी के साथ ब्रेड के साथ मैं तो किसी के साथ भी से खा लेती हूं इतनी टेस्टी और अगर पकोड़ों के साथ मिल जाए यह चटनी तो मज़े ही आ जाते हैं तो यहां पर हमारी चटनी हो गई है तैयार अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आही हो तो प्लीज लाइक करिएगा जादा से जादा शेयर करिएगा और अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में जो बेल आइकन है, उसको भी प्रेस करिएगा, इससे मेरी जो भी नई वीडियो अप्लोड होगी, उसका नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच जाएगा, और यहाँ पर जो चटनी है, वो इतनी स्पाइसी और इतनी खटी बनी थी, मज़ा आ गया था, आप भी यह चटनी बनाईए, खाईए, पीए लाइफ को इंजोई करिए, बाबाई,